देखो, न्यूटन बाबा ने किसी जमाने में साफ साफ बोल दिया था, to every action there is an equal and opposite reaction. दीवार को धक्का दोगे तो दीवार आपको वापस धक्का देगी बॉस। बस ये सेम फॉर्मूला आजकल bollywood ने पकड़ लिया है। R R R, K G F, Pushpa, Vikram, Karthikeya two, list बहुत लंबी है, सबका नाम लेना पॉसिबल भी नहीं है। साउथ सिनेमा नॉर्थ ऑडियंस को अपना दीवाना बना रहा है, तो दूसरी तरफ लाल सिंह चड्ढा जैसे बिग बजट प्रोजेक्ट्स एकदम फेल। प्लस अक्षय सलमान का स्टारडम भी काम नहीं आया। वो था साउथ सिनेमा का एक्शन, लेकिन अब पलट के bollywood ने अपना reaction देना शुरू कर दिया। दो दिन पहले ही adipurush की अपडेट्स बाहर निकल के आई, उसके तुरंत बाद Mahabharat का अनाउंसमेंट भी आ गया। लेकिन अब एक और गुड न्यूज आ गई है जिसके बाद सच में एक उम्मीद जाग उठी है। Yes, finally Bollywood will be back. किस दिन पता नहीं, लेकिन आएगा जरूर। Mahabharat के सबसे कंट्रोवर्शियल कैरेक्टर है karna, सूर्यपुत्र karna. ये विलन है या हीरो, इसको लेकर आप काफी लंबा चौड़ा डिबेट कर सकते हो। और सोचो उसी डिबेट को अगर एक फिल्म की शक्ल देकर थिएटर में उतार दिया जाए, लोग नंगे पैर भाग के जाएंगे उस फिल्म को देखने। देने वाला जब भी देता, देता छप्पड़ फाड़ के। आपकी दुआ कबूल हुई, फाइनली karna पे एक मेगा बजट प्रोजेक्ट अनाउंस हो चुका है। हाँ जी, एक्चुअली इस फिल्म के सपने की शुरुआत हुई थी डायरेक्टर राकेश ओम प्रकाश मेहरा के दिमाग में। उनका सपना है ये प्रोजेक्ट। इससे पहले ऑलरेडी ये रंग दे बसंती और भाग मिल्खा भाग जैसी मूवीज के साथ इंडियन सिनेमा में हिस्ट्री बना चुके हैं। एक्चुअली karna की जो कहानी है, अगर आप वो सुनाना चाहते हो तो उसके साथ बहुत सारे एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स को भी दिखाना पड़ेगा, उनके बिना काम नहीं चलेगा। इसीलिए इस फिल्म पे खर्चा भी खूब होगा, प्लस कास्टिंग बहुत तगड़ी लगेगी। इसी वजह से जो इस फिल्म के ओरिजिनल प्रोड्यूसर थे रोनी स्क्रूवाला, वो तो हो गए आउट, उनको ये सौदा रिस्की लगा। प्लस ओरिजिनली जब इस फिल्म को प्लान किया गया तो डायरेक्टर साहब के दिमाग में शाहिद कपूर एकदम परफेक्ट जच रहे थे karna वाले कैरेक्टर में। फिर थोड़े टाइम बाद न्यूज आई कि फिल्म से शाहिद भी हो गए हैं आउट। अचानक से विकी कौशल का नाम भी मार्केट में आ गया था, लेकिन वो Mahabharat से ही एक दूसरा कैरेक्टर अश्वत्थामा, उस पर बेस्ड एक फिल्म कर रहे हैं। बट अब कुछ नई नई ताजा ताजा अपडेट्स बाहर निकल के आई हैं जिन्होंने इस फिल्म की पूरी शक्ल बदल के रख दी है। Farhan Akhtar जो राकेश ओम प्रकाश मेहरा के साथ भाग मिल्खा भाग बना चुके हैं, वो इस फिल्म से जुड़ गए हैं। घबराइए मत, एज एक्टर नहीं, वो सिर्फ इस फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे, पैसा लगाएंगे। और उनके आते ही सबसे बड़ा चेंज ये हुआ कि karna अब एक सिंगल फिल्म नहीं, दो पार्ट्स में बनाई जाएगी। जी हाँ, बाहुबली वन और बाहुबली टू की तरह। अब मेरी बात थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान से सुनो, Farhan Akhtar आए हैं तो कुछ सोच के ही आए होंगे, वो भी इतने बड़े प्रोजेक्ट में। बॉस आइडिया एकदम क्लियर है, karna के कैरेक्टर के लिए इनके दिमाग में hrithik roshan का नाम चल रहा है, वो भी पब्लिक डिमांड पे। फरहान की दोस्ती ऋतिक के साथ काफी अच्छी है, प्लस karna जैसी फिल्म को पुल ऑफ करने के लिए कोई ऐसा स्टार ही चाहिए जो पब्लिक में काफी पॉपुलर हो। फिलहाल देखो ऋतिक बिजी है विद vikram vedha, उसके बाद इनकी फाइटर आएगी विद दीपिका, फिर सीधा क्रिश फोर के दर्शन होंगे। बट इसके बाद क्या, लोग brahmastra 2 की बात कर रहे थे, बट न्यूज ये है कि भैया जी ने वो फिल्म मना कर दी, लेकिन उसका रीजन किसी को पता नहीं चला। बॉस रीजन मेरे आपके सामने बैठा है, देखो तो सही। ऋतिक को बनना है karna, और इस फिल्म में वैसे भी अभी टाइम अच्छा खासा लगेगा क्योंकि कहानी वगैरह तैयार हो रही है अभी सिर्फ। अब मुद्दे की बात यह है, पहले adipurush, बाद में Mahabharat और अब सूर्यपुत्र karna, bollywood के सपने बहुत बड़े हैं। चैन की नींद सो सकते हो आप, ये सारी फिल्में शॉर्ट शॉर्ट ब्लॉकबस्टर हैं। अपनी हिस्ट्री को आंखों से सिर्फ पढ़ना नहीं, देखना भी, ये चांस कोई नहीं मिस करने वाला। क्या लगता है आपको, ये karna वाली फिल्म के साथ अगर ऋतिक का नाम फाइनल हो जाए तो इंडियन सिनेमा में नए रिकॉर्ड्स बनेंगे और पुराने सब टूट जाएंगे, या फिर karna के लिए आपके पास कोई बेटर ऑप्शन है जो आप सीधा डायरेक्टर साहब के कानों तक पहुंचाना चाहते हो? बताओ बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.